ग्यान्द ट्रेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि यदि आपका चो बच्चा है वो आचनक से जाडू लगाने लगे या जाडू से खिलने लगे तो कुदरत प्रकृति आपको क्या संदेश देती है और भी जाडू से लेड़े रहने चीज़े आपको बता देते हैं देखिए घर में साफ सफाई को लक्षमी से जोड़ा गया है जाडू का सीधा समंद सफाई से है इसलिए सास्त्रों में इसे भी देवी लक्षमी का प्रतीक माना गया है वैदिक माननेताओं में घर में जाडू रखने के अस्थान से लेकर इसका उप्योग करने तक के लिए कुछ विसेश नियम बनाए गया है जिनका पालन करना हर खुशाल परिवार के लिए आवश्यक माना गया है जाडू के प्रियोग से जुड़ी कई माननेताओं हैं जैसे सुबह की शिरुवात सबसे पहले जाडू द्वारा घर की सफाई करना है नए घर में पुराना जाडू ना लाकर मतलब लेकर नहीं जाना है जब अप नए घर में प्रिवेश करना है तो पुराना जाडू में लेकर मच जाई है सुर्यास्त के बाद घर में जाडू नहीं लगाना चीए यह कुछ ऐसी माननेताओं हैं जिन्हें करने से घर में दरिद्रता आती है तो ऐसा काम मत कीजिया तो हम जो आपको बताने वाले हैं वो कुछ ऐसी माननेताओं जिन्हें करने से दरिद्रता को आप दूर भगा सकते हैं और लक्षमी का अस्ताई निवास वहाँ पे होगा इसके लगा जाडू रखने को लेकर भी कई तरह के मानननेताओं हैं ऐसा माना जाता है कि जाडू को कभी खड़ा नहीं रखना चीए इससे घर के दुश्मन बढ़ते हैं इसकलाए भी माननेता है कि जाडू को कभी खुले में नहीं रखना चीए बलकि घर में ऐसी जगा रखना चीए जहां किसी की भी नजर नहीं पड़े खास करके बाहर से आने वाड़ी लोगों या अतीतियों की नजर में वो बिलकुल नहीं है इसी प्रकारी करने मानता है कि बच्चों को लेकर है अक्सर घर में देखा जाता है कि छोटे बच्चे आचानक अपना खिलोना चोड़कर जाड़ू उठा कर उसे खिलने लगते है ये घर में बड़ू की नकल करते हैं जाड़ू उठा कर उसकी सफाई करने का प्रयास करते है तो अगर कभी घर का कोई भी बच्चा ऐसा करता है तो सास्त्री अर्थों में या घर में किसी आगंतु की आथिती के आने का संकेत है इसके लाई भी माना जाता है कि आने वाला आथिती या तो आपके लिए आर्थिक व्रिष्टी से किसी प्रकार से लाव प्रद सिद्ध होगा या किसी अन्य प्रकार से आपको धन लाव होगा सीधे शब्दों में यह आप पर मालक्षमी की किर्पा होना भी दिखाता है तो धन्यवाद आप हमारी चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंटे देशिए धन्यवाद